है यह स्टुडेंट हाव यू ओप आपको कोश्यन आइंसर करवाएंगे ओके सो ओपन यूबुक और पेज नंबर 16 हमने आपको फैमिली टापस फैमिली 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 यह सब के बारे में पिछले क्लासेज में बताया था आज हम क्या करेंगे उनका कूशिन आइंसर आपको करवाएंगो दूर्ट सो ले क्डिशें है इसमें क्या करना है आपको टिक करना है जो पोषाब्र कि करने है जो करेक्ट आइंसर है ओके सि ह"- mother and father are our what? हमारे पापा, ममी हमारे क्या कहलाते हैं? पैरेंट्स कहते हैं? या गैन पैरेंट्स कहते हैं? या अंकल कहते हैं? हमारा एंसर क्या होगा? पैरेंट्स होगा, ओके? The children of our uncles and aunts are our, हमारे चाचा और चाची के जो बच्चे होते हुँ हमारे क्या कहलाते हैं? सिब्लिंग्स बोलते हैं, कजन्स बोलते हैं या फ्रेंट्स बोलते हैं? हम लोग क्या बोलते हैं? कजन्स बोलते हैं? तो टिक है, कजन्स पर टिक किजिए कजन्स का बॉक्स यह है पैरेंट्स का बॉक्स यह है एंसर क्या होगा, grand parents लगेंगे, okay, our parents, brother is our, हमारे papa, mommy के भाई हमारे क्या लगेंगे, grandfather, father या अंकल, मतलब दादा या नाना, या पापा, या चाचा या मामा, क्या लगेंगे, uncle लगेंगे, so यहां पे हम, tick mark देंगे, okay, our parents, sister is our, हमारे papa, mommy की बेहन, हमारे क्या लगेंगी, siblings ल है not हमारे हमारे पापा ममी के बहन हमारी क्या लगेंगी सिबलिंग्स लगेंगी संस लगेंगों अंशेस्ट अंट आप यहां पर करोंगे नाउट राई रो फड्न में इस बठाइबस की मैं इस लिखना होती आप आप क्या लिखोंगे टी मेंब ऑफ फैमली टेक कियर ओफ वन अनधर मेंबस और फैमली टेक किर ओफ वन अनधर फैमली और एक दूसरे का टेक करते हैं यह स्मय आप क्या दोगे टूब only the father is known as the parents only the father सिर्फ parents में पापा ही include होते हैं no यहाँ पे आप क्या दोगे false F दोगे see a large family has parents and one or two children large family में सिर्फ parents और एक या दो बचे रखते हैं no false होगे यहाँ पे आप क्या fill up करोगे F fill up करोगे my friend is my family member आपके friend आपके family member है false तो यहाँ पे आप क्या put करोगे false now question number C unscramble the word and write them correctly यह आपका word क्या है उल्टा और पूल्टा है उसको आपको क्या लिखना है correct word इसमें आपको बगर के सही words में convert करना okay I, L, F, M, Y, L A यहाँ पे क्या हो जाएगी family यहाँ पे small, cousins, uncle, aunt okay now here the question who are parents who are siblings who are siblings how many members are there in your family what is a small family what is a joint family see मैंने आपके लिए question answer बना दिया इसका मैं आपको वीडियो भी फोटो सेंड करूंगे who are parents parents कौन है mother and father together are called parents papa ममी जो है उनको हम क्या बोलते है parents बोलते है otherwise अधर्वाइज ममी को mother बोलते है father को हम लुग क्या बोलते है papa बोलते है लेकिं जब दोनों joint करके होते है तब क्या बोलते है parents बोलते है okay who are siblings brother and sister are called siblings भाई और बहन को हम क्या बोलते हैं, siblings बोलते हैं, how many members are there in your family, यहां पर आप क्या बोलोगे, इसमें एक question पुछा जा रहा है, आपके family members में कितने members है, आपके family में कितने members है, तो आप अपना answer लिखोगे, four, five family members are in our house, okay, what is a small family, a small family means family has parents and one or two children, it's called small family, small family किसको बोलते हैं, small family उसको बोलते हैं, जो एक parents और एक या दो बच्चे होते हैं, उसको उन क्या बोलते हैं, small family बोलते हैं, what is a joint family, a family has parents, children, grandparents, uncle, aunts and their children living together is called joint family, joint family किसको कहते हैं, जिस family में पापा, मम्मी, हम भाई, बहन, अंकल, आंटी, उनके बच्चे एक साथ रहते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, joint family, so आपके chapter 3 का question answer आपका complete हो गया है, okay, is this clear, any question, okay, that's for today, thank you, bye.